अब दोस्तों आश्यक की वोग में आप लोगों का स्वागत है तो दोस्तों होली का सीजन आ रहा है इस समय आलू मार्केट में आ गाए हैं तो हम चलना है अलू के पापड बनाने तो यह देखिए हमने बना के सुखा के रख लिया है तो चलिए देखिए दोस्तों कैसे बनाते हैं चलिए हम लोग सीखते हैं आलू के पापड़ बनाना और दोस्तों आप लोग भी बनाईए और औरों को भी बताईए कि आलू के पापड़ कैसे बनाया जाता है तो आईए चलिए हम लोग बनाते हैं शुरू करते हैं कि दोस्तों यह पांच किलो का कुकर हैं देख लिजे इसमें मैं ताल नहीं हूं धाइ किलो आले डालओं एक कटोले पानी बस इसमें मैं ज्यादा पानी नहीं डानुग लोग ज्यादा डालते ना इतने में यह उबना है अब चलना इसको हम गैस पे दुख लिख लें तो सीटी दिया दो सीटी में अलू उबल चुका अब इसको हम छान नेंगे देखिए यह नीचे कड़ाई रखें अब इसे हम चीलेंगे पूरा चील लेंगे तपीसे लेंगे अब देखिए दोस्तों आलू में चील लेंगे अभी थोड़ा सा आलू ताजा है ना नया सीजन का इसलिए थोड़े चील के निकालने में थोड़ा छोटे-छोटे करके चील के निकलेंगे तो मैं आलू अपना चील लेंगे तब इसके पुरा अलू चीलने के बाद मैं भी थोड़ा है और अब हम चलने इसको सील बट्टे पीषेंगे क्योंकि कुछ लोग अदू-कस से करते हैं कुछ लोग हाद से मसलते हैं लेकिन हमें सील बट्टा यह सही लगता है तो चलते है अब पेशना इससे दोस्तों बारिक अच्छा होता है तो सील हमारी छोटी है बड़ी होनी चाहिए लस्प अब आज़स्स भी अच्छा अच्छा अजय को अ इसके पूरा पेस लेंगे ताल करणे लुगा करिंगा स्थाल हिल हुआ करें शुट है नहास साथ करेंगा और नहास सर लुट है लुट है रुट है लुट है लग कर फंगा दोस्तों यह ठंडरा हुआ है थोड़ा सा गरम गरम रहता है तो यह अच्छे से और जल्दी पिसा होता है तो हम पूरा पीस के फिर आपको हम दिखा देखे दोस्तों मेरा आलू पिस गया है लोग ऐसे हाथ से मसलते हैं का दूकस से मसलते हैं लेकिन इतना लस्तम जो है यह चीज नहीं होगा और इसके होने से पापड अच्छी बनती है दोस्तों इसमें हम चीजे कुछ डालेंगे तो इसको मिलाएंगे थोड़ा आपको देखने में दोस्तों गंदा लग रहा होगा लेकिन फिर भी देखिए यह लालमीर से डालने हैं यह अपने टेस्ट के एकारडिंग आप डालिए जो भी आपका टेस्ट हो नमक डालने हैं नमक इसमें थोड़ा कम रहेगा क्योंकि य इसमें दोस्तों यह जीरा यह भी डेले यह जीरा भूना हुआ है भून के हम इसमें अब इसको मिलाएंगे मिलाने में भी मेहनत है दोस्तों पीछने में भी मेहनत है क्योंकि मिलाने में जल्दी यह मिलेगा नहीं क्योंकि हाथ में यह चिपक रहा है दोस्तों इसमें आप इसलिए मैं हल्दी नहीं डाल सकते हैं और पीसने वाला जो सील बट्पे पीसने जाता है वह बहुत अच्छा होता है उसको पापड बराबर बनती है बाहरी दोस्तों यह मैंने सब मिला लिया है अब इसमें हम क्या गरेंगे थोड़ा सा लेचल के बाहर बनाएंगे इसके बा अब अब इसके फिर घटेगा तो फिर आके ले जाओं आप इसमें से अभी फिराल इतना ही लेचल नहीं है और यह ले ले रहींगी अब यह पन्नी आप किसी भी चीज का जैसे आपके हां आता है ना शामान चावल है दाल है तो ऐसी पन्नियां लेकर काटके रहेंगे अब लेके चलना है मुझे बाहर है यह देखिए सेंडर टेबल का यह है तो इसको मैंने धुल दाल के रख लिया था जिर्वत पढ़ने पर जब उसको बदलते हैं तो मैं इसको चीजे रख लेती है अब इसको दूली हूं साफ की हूं फिर इस पर मैं चल नहीं हूं आप जैल्या बना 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 हम रख लेंगे अब इसको चलेंगे अब इसको छिंगे आप अधी सब लगाऊंगी तेर अलका स्ट इसको बनाने में अ क्योंकि फिर इसको लटना पर लटना नहीं पड़ता है अब आप पन पाव तेल ना भी लगाए तो कोई बात नहीं है क्योंकि यह पनी है आराम से इस पर छूट जाए ऐसे करके आप बनाथे बहुत ईजी बन जाए गाए किअ सिर्धा किँ बनाथे, भीपदा लाए, भीपदाrit की बनाथे. कि अबता हुधर गीपदा है आपके, बनाथे, strengthen the औरीपद然 будет तैय कुईते हुआ है प्रूमी टाउनाता है पुटी कर वाल겠। दोड़3 ुटी झाल नहीं जुटी दोस्तों हम पापड बना लिए यह बन चुका है अभी और बनाएंगे अब कपड़े पे डालेंगे इसको धूप जाओ के कहीं भी बना सकते हैं रात में बना के पंधर फून दीजिए अराम से सूख जाता है इस पापड में कोई दिक्कत नहीं आती है आसे अरो? करें करें तो नहीं है है रिए अरोग नहीं है बनाएंगे तान्म एक पिता है सुळ थैसे दोगी बना में गएगक अरेंगे हैं तुपकाँ जिए उदेखिए आता है देखिए ये पन्नी पे डाले थे पापड और ये कपड़े पे डाले है इसमें तो फुरी जी दिक्कत आ सकती है इस पन्नी पे है इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी ये आराम से निकलता चला जाएगी देखिए इसमें कोई दिक्कत नहीं इस पापड में होगी ये निकलता लेकिन दोस्तों इसमें दिक्कत आए इसको हम देखने अगर दिक्कत आती है तो दूसरा तरीका अपनाएंगे दूस्तों यह देखिए यह यह उचडदय नहीं हाई उचड़िगा लेकिन बहुत दिक्कत आएगा है यह टूटे गाए फुटे गाut नुकसान की इसका नेकल तो लग गया लेकित इसका एक तरीका यह है दोस्तों यह उलड़ दीजिए और इस पर थोड़ा पानी चिलग दीजिए तो यह बहुत आराम से पापड़ा आपकी निकल आएगी मैं इतना दिखाती हूँ अब इसमें दिक्कत नहीं आनी चाहिए क्योंकि यह पापड़ आराम से निकल आएगी मैं देखिए बहुत आराम से उचड़ जाएगी इस तरह करके सारी पापड़े आपकी निकल आएगी मैं यह एक टिप्स है दोस्तों कि आराम से पापड़ निकालने का तरीका यह है अधर आराम से निकल आएगा अज इदर पानी नहीं जाएगा उसको पनी नहीं पड़े चाहुत ऐसों देखते हैं देखिए सब्सुक्ताइश चाहिए जो इन दोस्तों आपका रख्विट मतल्समें फिर से पानी डालना पढ़ेगी इस तरह से हम सारी पापड़ों को निक अब इसको पूरा टाइप नहीं करेंगे देरी तक नहीं भूलेंगे इसको उलाया में निकालेंगे यह निकलने के लाद पिर अपने आप को पुरा हो जाता है तो हम इसी तरे इसको निकालेंगे दोस्तों पापड को ज्यादा यह वाईठी रहने दें तभी निकालने क्योंकि फिर ठंडा होने के बाद थोड़ा साथ नयाप लाल हो जाता है क्योंकि तुछ पक्ता है थोड़ा साथ है तो मैं तल चुकी हूं गैस बन कर दे रहे हैं है को धिये दोस्तों यह हमारा पापड तयार हो गया है देखिए प्रेइप य दोस्तों आप्लोग भी इसी तरे बनाये दोस्तों कोई नहीं रेश्पी लेके हम पेर आएंगे दोस्तों तब तक कि देखी ठाब के देखें दोस्तों फुटुआ है और हमारे चैनल को दोस्तों लाइक सब्सक्राइब और सेर करें दोस्तों तब तक के लिए दोस्तों नुदस्कार टाटा वाय बाय